प्रदेश की सियासत में कसम खाने का नया चलन चल निकला है जब से कांग्रेस के आरपियन सिंग ने गंगा जल हाथ में लेकर कसम खाया कि वे सरकार बनते ही किसानों का कर्ज माफ कराएंगे तो आज शनिवार के दिन अजीत जोगी ने भी आठ धर्म गरंतों को सामने रखकर कसम खाया कि वे भाजपा किसे ना तो समर्थन देंगे और नहीं भाजपा को समर्थन देंगे उन्होंने ऐसा एक समाचार का खंडन करते हुए कहा आज यहां राजधानी के समाचार पत्र ने इस तरह की खबर को प्रकाशित किया था जिसमें कहा गया था कि अजीत जोगी भाजपा को समर्थन दे सकते हैं इसको लेकर के अजीत जोगी ने आठ धर्म गरंतों को सामने रखकर पत्रकारों के सामने यह कसम खाया कि वे ना तो भाजपा को समर्थन देंगे और ना ही भाजपा से समर्थन लेंगे ऐसा माना जा रहा है कि 36 गड़ जनता कांगरेस जोगी और उनका गठवंधन पूरी मजबूती के साथ अकेले ही चुनाओ लड़ेगा और अजित जोगी ने यह भी साफ किया कि हमारे पाज सरकार बनाने की कूबत अब यह वे किस बिना पर कर रहे हैं यह तो पीस तारीक के बाद ही साफ हो पाएगा ताजा अपडेट्स के लिए बने रहें ग्लिप्स.in के साथ